पीएम नरेंद्र मोधी अमेरिका के लिए रवाना हो चुके हैं, तीन दिनों के दौरे पर ज़ा रहे हैं पीएम मोधी, क्वार्ट शिखर सम्मिलन में करेंगे शिर्कत, न्यूयोक में भारती समुदाई को करेंगे सम्मोधित, यूएन महासभा में भी पीएम मोधी का सम्मो और कहा जा रहा है कि अमेरिका की पूर्व राश्रोपती डौनल्ड ट्रम्प ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से मिलने की च्छा भी जाहिर की है, और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी डौनल्ड ट्रम्प के ग्रहजले में ही पहुंचेंगे, कहा जा रहा है कि डौन मंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका दौरे पर रवाना हुए तीन दिनों के दौरे पर जा रहे हैं पिये मोदी बहुत ही एहम ये पूरा दौरा है अब आपको पिताते हैं पिये मोदी ने अमेरिका दौरे से पहले क्या कहा उन्होंने कहा कि आज में राश्चुपती जो बाइ पर जा रहा हूँ, मैं क्वार्ट शिखर समिलन के लिए अपने सहीयोगी राश्रुपती जो बाइडन, प्रिधान मंत्री अल्बनीज और प्रिधान मंत्री किशीदा के साथ शामल होने के लिए उत्सुख हूँ, ये मंच हिंद प्रिशांत अक्षेत्र में शांती, प्रगती और सम्रिधी के लिए काम करने वाले समान विचारधारा वाले देशों के एक प्रमुक समूग के रूप में उभरा है, राश्रुपती बाइडन के साथ मेरी बैठक हमें अपने लोगों और वैश्विक भलाई के लाव के लिए भारत अमेरिका व्यापक वैश्विक रणनी साज्यदारी को और गहरा करने के लिए नए रास्तों की समिक्षा और पहचान करने की अनुमती देगा, मैं भारतिये प्रवासियों और महतुपूर्ण अमेरिकी व्यापारिक नेताओं के साथ जुड़ने का बेसबरी से इंतजार कर रहा हूँ, जो प्रमुक हित धारक हैं और दुनिया के सबसे बड़े और सबसे पुराने लोकतंत्रों के बीच अनुठी साज्यदारी को जिवन्तिता प्रदान करते हैं, भविशे का शिकर समेला और वैश्मिक्ष समुदाय के लिए मानवता की बहतरी के लिए आगे की राह तैयार करने का एक अवसर है